दोस्तों, प्रॉपर्टी की खरीद बिक्री के लिए हम डिपेंड करते हैं किसी ना किसी Property Dealer पर, जो अपना थोड़ा कमीशन लेकर हमें प्रॉपर्टी की डील करवाने में हेल्प करते हैं। हर फील्ड में हर टाइप के लेयर्स होते हैं और property dealing के फील्ड में भी लेयर्स हैं, यानी सही और गलत दोनों टाइप के लोग होते हैं। काफ़ी Property Dealer ऐसे भी हैं जिनको प्रॉपर्टी के बेसिक डॉक्यूमेंट्स की समझ भी नहीं होती, लेकिन वो property dealing का काम शुरू कर देते हैं। सारे Property Dealer गलत नहीं होते, काफ़ी सारे अनुभवी या नॉलेज वाले प्रॉपर्टी डीलर्स हैं जो अपना काम बहुत जिम्मेदारी से करते हैं, लेकिन property dealing शुरू करने के लिए आपको कोई क्वालिफिकेशन की ज़रूरत नहीं है। इसलिए हर कोई property dealing का काम करने लग जाता है, चाहे उसको इस फील्ड का नॉलेज हो या नहीं। अगर गवर्नमेंट की तरफ से Property Dealer बनने के लिए कोई ट्रेनिंग या लाइसेंस वगैरह कंपलसरी किया हुआ होता तो बात अलग थी, लेकिन आज की स्थिति ये है कि केवल RERA अप्रूव्ड प्रोजेक्ट में डीलिंग के लिए तो Property Dealer का रेरा में रजिस्टर्ड होना ज़रूरी है। बाकी किसी टाइप की property dealing के लिए ना तो कोई क्वालिफिकेशन है, ना ही कोई लाइसेंस और ना ही कोई ट्रेनिंग। साथ में ये बात भी सही है कि ज़्यादातर मामलों में प्रॉपर्टी की खरीद बिक्री का काम Property Dealer के जरिए ही होता है। अब आपकी डील में आपको Property Dealer सही मिल गए तो कोई इश्यू नहीं आता, लेकिन Property Dealer सही ना हो तो स्थिति अलग हो जाती है और आपको काफ़ी सारी परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। इसलिए कहते हैं कि Property Dealer के साथ डील करने के लिए भी हमें कुछ चीज़ों का ध्यान रखना काफ़ी ज़रूरी है ताकि हमारी डील स्मूथली पूरी हो सके। आज के वीडियो में मैं आपको ऐसी ही कुछ ज़रूरी बातें बता रहा हूँ जो आपको Property Dealer के साथ डील करते टाइम ध्यान में रखनी चाहिए। सबसे पहले तो ये कोशिश करें कि अगर आपके एरिया में या जैसी डील आप करने जा रहे हो उसके लिए अगर कोई RERA अप्रूव्ड डीलर अवेलेबल हो तो आपको उनके साथ ही अपनी प्रॉपर्टी के लिए बातचीत करनी चाहिए। RERA अप्रूव्ड होने का फ़ायदा ये मिल जाता है कि रेरा के पास रजिस्ट्रेशन के लिए डीलर अपनी काफ़ी सारी डिटेल सबमिट करता है, उसका वेरिफिकेशन होता है और उसके बाद ही उस डीलर को रेरा रजिस्टर करता है। अगर कोई रेरा रजिस्टर्ड डीलर आपके साथ चीटिंग करता है तो इसकी शिकायत भी रेरा में की जा सकती है। तो अगर आपके पास RERA अप्रूव्ड और साधारण डीलर में से चॉइस है तो आपको RERA अप्रूव्ड डीलर को प्राथमिकता देनी है। फिर जिस भी डीलर से आप बात करें उसके साथ एक agreement ज़रूर बनवाएं जिसमें उसका स्कोप ऑफ वर्क लिखवाएं, यानी वो आपकी प्रॉपर्टी को सेल या खरीद करवाने के लिए क्या-क्या काम करेगा, उसका कमीशन कितना होगा और कमीशन कब कितना ड्यू होगा। और भी शर्तें जो आपके और Property Dealer के बीच में तय हुई हैं या जिनके लिए डीलर आपको विश्वास दिलाना चाहता है, आपको लिखित में agreement के रूप में तैयार कर लेनी चाहिए।
agreement प्रॉपर तरीके से ही करना है जैसे बाकी agreement किए जाते हैं। जैसे agreement में डीलर की पूरी डिटेल हो, सारी शर्तें क्लियरली लिखी जाएं। स्टाम्प पेपर पर agreement तैयार करवाकर आपका और डीलर का फोटो लगाना है, उसके हर पेज पर आपके और डीलर के साइन करने हैं और गवाहों के साइन करवाकर notary से अटेस्टेड भी करवाना है। अगर कोई सही काम करने वाला डीलर होगा तो वो इस टाइप के agreement से कभी मना नहीं करेगा, लेकिन अगर उसके मन में बेईमानी है तो आपको इंसिस्ट करेगा कि आप उसकी बातों पर विश्वास कर लें और agreement को गैर ज़रूरी बताएगा। लेकिन आपको ऐसा नहीं करना है, आपको agreement ज़रूर बनवाना है। इसके बाद ध्यान देने वाली बात है कि काफ़ी बार ये देखा जाता है कि जिस डीलर से आप अपनी प्रॉपर्टी को सेल करने के लिए बात करते हैं तो वो डीलर आपको अपनी बातों और विश्वास में लेकर, साथ ही अपना अपनी करवाई हुई काफ़ी सारी डील का हवाला देकर इस बात के लिए जोर दे सकता है कि आप प्रॉपर्टी के ओरिजिनल पेपर्स और चाबी उसके पास छोड़ दें ताकि कोई ग्राहक आए तो उसको बार-बार नहीं आना पड़े। तो ये भी कभी नहीं करना है, क्योंकि सबसे बड़ा रिस्क इसी में है और काफ़ी बार तो डीलर्स आपसे पावर ऑफ अटर्नी तक की डिमांड कर लेते हैं। अगर आपने पावर ऑफ अटर्नी दे दी तो आपने बहुत बड़ा रिस्क ले लिया। दोस्तों, ऐसे बहुत सारे केसेस हैं जिनमें Property Dealer को पावर ऑफ अटर्नी दी गई और उसने अपने ही किसी रिश्तेदार के नाम से सेल डीड रजिस्टर्ड करवा दी। तो पावर ऑफ अटर्नी तो चाहे स्पेसिफिक हो या जनरल, आपको नहीं देनी है, चाहे कुछ भी हो। जहां तक बात प्रॉपर्टी के पेपर्स और चाबी देने की है तो उसके लिए डीलर का ये तर्क होता है कि किसी ग्राहक से बात करते टाइम उनको ज़रूरत होगी। तो ध्यान रखें कि बात करने के लिए ओरिजिनल कागज़ों की ज़रूरत नहीं होती। प्रॉपर्टी के ओरिजिनल कागज़ प्रॉपर्टी जितने ही कीमती हैं, उनको डीलर के पास छोड़ने की कोई ज़रूरत नहीं है। अगर देना भी पड़े तो आप फोटो स्टेट कॉपी को क्रॉस करके दीजिए, या अगर किसी संभावित ग्राहक को बैंक के पर्पज के लिए ज़रूरत है तो आप फोटो स्टेट कॉपी पर फॉर बैंक पर्पज ओनली लिख कर दीजिए ताकि आपके डॉक्यूमेंट्स का मिसयूज़ ना हो सके। प्रॉपर्टी की चाबी डीलर को देना भी काफ़ी रिस्की हो सकता है, क्योंकि property dealing का मार्केट ऐसा है जहां रोज़ नई टाइप की धोखाधड़ी होती है। अगर आपने प्रॉपर्टी की चाबी डीलर को दी, मतलब आपने प्रॉपर्टी का पोजीशन सौंप सौंप दिया, और ऐसी स्थिति में डीलर उसका काफ़ी फ़ायदा उठा सकते हैं। काफ़ी मामलों में सामने आया है कि Property Dealer ने ही आपकी प्रॉपर्टी पर पोजीशन कर लिया। तो ऐसा मौका ही किसी को क्यों दिया जाए? कोशिश तो यही कीजिए कि जब किसी पार्टी को प्रॉपर्टी दिखानी हो तो आप खुद चाबी लेकर जा सको। अगर ऐसा करना आपके लिए पॉसिबल नहीं हो रहा है तो आपकी जिस प्रॉपर्टी को सेल किया जाना है उसके पास अगर आपका कोई रिश्तेदार या दोस्त कोई रहता है तो चाबी उसको दी जा सकती है, या कोई अच्छा विश्वसनीय पड़ोसी हो तो उसके पास भी चाबी छोड़ी जा सकती है।
और बुरी से बुरी स्थिति में आपको डीलर के पास चाबी छोड़नी भी पड़े तो कोशिश ये कीजिए कि ताला इस टाइप का हो जिसको चेंज नहीं किया जा सके, जैसे आजकल दरवाज़ों में फिक्स डोर लॉक लगते हैं। और उसकी एक चाबी आपको अपने पास ज़रूर रखनी चाहिए और डुप्लीकेट चाबी ही डीलर को देनी चाहिए। मैं यहाँ पर ये सजेस्ट नहीं कर रहा हूँ कि आप चाबी डीलर को देवें, मैं ये कह रहा हूँ कि अगर और कोई ऑप्शन ना हो तो केवल डुप्लीकेट चाबी ही डीलर को देवें। तो ये तो हो गई आपका कोई agreement होने के पहले की बातें जो आपको ध्यान में रखनी है। इसके बाद बात आती है कि आपकी प्रॉपर्टी की सेल या purchase तय हो गई और टाइम आता है agreement एग्जीक्यूट करने का। तो सबसे पहले तो मैं सजेस्ट करूंगा कि अगर हो सके तो आप प्रॉपर्टी की डीलिंग में रुपयों का लेन देन कैश में ना करें। हालांकि ज़्यादातर डीलिंग में कैश ट्रांजैक्शन होते ही हैं, लेकिन अगर आप कैश ट्रांजैक्शन को टाल सकते हो तो आपकी काफ़ी सारी परेशानियां अपने आप ख़त्म हो जाएगी। अगर आपको कोई कैश ट्रांजैक्शन करना भी पड़े तो आप डीलर के ऑफिस में ना करें, बल्कि अपने प्लेस पर करें। दोस्तों, जब डील तय हो जाती है और agreement करवाने की बात आती है तो काफ़ी डीलर्स एक प्री प्रिंटेड टाइप का agreement रखते हैं जिनमें ब्लैंक प्लेसेस होते हैं। वो आपको ऐसे agreement पर साइन करने के लिए बोलते हैं और बाद में चाहे उसे जैसे चाहें भरकर यूज़ कर सकते हैं। तो ऐसे किसी भी agreement पर साइन आपको नहीं करना है। आपकी डील के लिए एक स्पेसिफिक agreement तैयार करवाना है और agreement तैयार करवाने के बाद उसको ध्यान से पढ़ लेना। और अगर आप लीगल ड्राफ्टिंग को ठीक से नहीं समझते हैं तो उस agreement को किसी एक्सपर्ट या लीगल प्रोफेशनल से चेक करवा लेना है। Agreement के बारे में सबसे ज़रूरी बात ये ध्यान रखनी है कि काफ़ी बार डीलर कहते हैं कि आप साइन कर दीजिए, हम दूसरी पार्टी से साइन करवाकर नोटरी करवा लेंगे। तो दोस्तों, ये लीगली एकदम गलत है और आपको फंसाने वाली बात है। Agreement तभी साइन करना है जब सामने वाली पार्टी भी मौजूद हो। दोनों पार्टी को एक ही टाइम पर साइन करना है। Agreement के साथ ही सामने वाली पार्टी का आईडी प्रूफ लेकर भी लगाना है। मैं तो सजेस्ट करता हूं कि हर agreement को रजिस्टर्ड करवाना चाहिए, लेकिन अगर आप रजिस्टर्ड नहीं करवा रहे हैं तो agreement notary के सामने एग्जीक्यूट करके उसी समय notary से अटेस्टेड भी ज़रूर करवा लेना चाहिए। Notary भी किसी agreement के लिए बहुत ज़रूरी गवाह होते हैं। कोर्ट को किसी मैटर में ज़रूरी लगे तो notary को उसका रजिस्टर लेकर गवाह के रूप में बुलाया जा सकता है। तो अगर आप agreement को रजिस्टर्ड नहीं करवा रहे हैं तो कम से कम notary से अटेस्टेड ज़रूर करवाएं और agreement की एंट्री notary पब्लिक के रजिस्टर में ज़रूर करवानी है।
notary पब्लिक से अटेस्टेड करवाने का सही तरीका क्या है, ये मैंने अलग वीडियो में बताया हुआ है, आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से देख सकते हो। जब आपका agreement तैयार और फाइनल हो जाए तो उस पर गवाहों के रूप में अपने दो ऐसे लोगों के साइन ज़रूर करवाएं जो ज़रूरत पड़ने पर आपके फेवर में कोर्ट में आकर बयान दे सकें, क्योंकि प्रॉपर्टी डीलर्स विटनेस के रूप में agreement पर साइन तो ज़रूर करते हैं, लेकिन डिस्प्यूट होने पर वो कोर्ट में कभी आकर बयान नहीं देते, क्योंकि उनको केवल डील करवाकर अपना कमीशन लेने से मतलब होता है। जब आपका agreement तैयार हो जाए तो आपको ओरिजिनल agreement, पेमेंट की रसीद या बाकी कोई भी ओरिजिनल डॉक्यूमेंट डीलर के पास नहीं छोड़ना है। अगर फ्यूचर में आपकी डील में कोई भी डिस्प्यूट होता है और आपको कोर्ट जाना पड़ता है तो ये सारे ओरिजिनल डॉक्यूमेंट आपके लिए ज़रूरी होंगे। इसलिए agreement, पेमेंट की रसीद और सारी चीज़ें आप अपने पास ही रखें। अगर आप डीलर के ज़रिए प्रॉपर्टी खरीद रहे हो तो उस प्रॉपर्टी के टाइटल के डॉक्यूमेंट्स को आपको agreement करने के पहले चेक करना है। डीलर की बातों पर विश्वास करके टाइटल डॉक्यूमेंट चेक किए बिना कोई भी agreement नहीं करना चाहिए। आपको डॉक्यूमेंट्स की समझ ठीक से नहीं है तो इसके लिए भी आपको किसी एक्सपर्ट से राय ले लेनी चाहिए। प्रॉपर्टी खरीदते टाइम प्रॉपर्टी पर पोजीशन की स्थिति आपको खुद को चेक करनी है कि जो पार्टी सेल करने वाली है वास्तव में पोजीशन उसी पार्टी का है और किसी अन्य पार्टी का उस प्रॉपर्टी पर कोई दखल तो नहीं है। एक और बात कहूँगा कि प्रॉपर्टी खरीदते बेचते टाइम जल्दीबाजी कभी ना करें, क्योंकि डीलर्स में टेंडेंसी होती है कि वो प्रॉपर्टी के रेट्स को मैनिपुलेट करते हैं। अगर आप प्रॉपर्टी बेचने के लिए जाओगे तो रेट कम बताएंगे और खरीदने के लिए जाओगे तो उसी एरिया में रेट ज़्यादा बताएंगे। तो प्रॉपर्टी के रेट्स के लिए आप खुद थोड़ा सा रिसर्च कर लें तो ज़्यादा अच्छा होगा। लास्ट में जब आपको डीलर को ब्रोकरेज का पेमेंट करना हो तो कोशिश करें कि बैंकिंग मीडियम से ही पेमेंट करें, कभी भी ब्रोकरेज का पेमेंट कैश में ना करें। Property dealer के साथ डील करते टाइम लोग सबसे ज़्यादा तो विश्वास करने के कारण ही फंसते हैं, इसलिए केवल विश्वास के आधार पर आज की तारीख में कोई भी डील करना बेवकूफ़ी होती है। किसी काम को करने का जो लीगल ट्रैक है उसको छोड़ते हुए कोई काम करेंगे तो प्रॉब्लम्स आएंगी, और property dealing के फील्ड में तो ये चीज़ बहुत अच्छे से लागू होती है। हालांकि और काफ़ी छोटी बड़ी चीज़ें हैं जिनका ध्यान रखा जाना ज़रूरी है, लेकिन वीडियो में मैंने कुछ बहुत ज़रूरी बातें आपको बताने की कोशिश की हैं जो आपको property dealing के टाइम होने वाले धोखों से बचा सकती है। उम्मीद है वीडियो की जानकारी आपके लिए यूज़फुल रहेगी। अगर आपके और भी कोई सवाल हों तो आप स्क्रीन पर दिखाई देने वाले नंबरों पर कांटेक्ट करके हमारे एक्सपर्ट से बात करने के लिए कॉल बुक भी करवा सकते हैं। अभी के लिए इतना ही, जल्दी ही मिलते हैं अगले वीडियो में। नमस्कार।